आप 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 नवास्कार दोस्तों निफ्टिवा चैनल पे आप सब का स्वागत है तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने कल आपको कहा था कि 16293, 16300 के उपर जैसी सस्टेन हो तो आपने वाय करना है और कहा लेना टार्गेट है 16385, 16390, exactly वहीं ही टुआ और हमें मिला 100 पॉइंट का लगबत पुरा पुरा प्रॉफिट और इस तरह से हमें एक दिल पहले ही पता था कि हमने कहां करना है, क्या करना है और कहां पर प् तो इस तरह की फैसलेटी अगर कहीं मिल सकती है तो हमारे चैनल पर मिल सकती है और आप घरपूर कमा सकते हैं तो सबसे बिले जो नए आये हैं वो अपना ये चैनल जोई करें, सब्सक्राइब करें, बैल आइकन का पटन दबाए नीचे फ्री टेलिग्रम चैनल का लिंक करे दिया है, उसे जिरूब क्लिक करें को कि वहाँ पर भी हम काफी नौलेज देते हैं, आपको सुबह सुबह भी काफी कुछ बताया गया था, और उसके साथ-साथ नीचे डीमेट काहों के लिंक दियें, वहां से अपना डीमेट का फोल लिए और वहां से अपनी ट्रेडिंग तो उसके आगे, बैंक निफ्टी में हमी सेम ऐसे 3400 के उपर गा था, वह 34.540 हमें वह हमें 140 पॉइंट का प्रॉफिट, तो 140 इसमें और 100 इसमें, 240 पॉइंट का प्रॉफिट हमें बड़े अराम से, तो अब हम आते हैं कि बैंक निफ्टी, देखिए बैंक निफ्टी ने बड़ा ही, crucial level पर अपने closing दी है, वो कैसे कि आज इसने 10 डेमा के नीचे closing दे जाना, इसे कम से कम 10 डेमा से ऊपर closing करी चाहिए, 10 डेमा कहा है, 34.200, आज देखिए, जहां पर इसका जो resistance था, उससे पहले ही थोड़ा इसमें profit booking आ रही है, वो क्यों आ रही है, वो इसलिए आ आपको पहले भी दिखाई थी, यह देखिए, 9 माई की closing, 410, 10 माई की closing, 410, और उसके बाद आज जो उसमें फिर से closing आई, वही हाई लगा, 400 के आसपर, तो यही कारण है, कि यहां से फिर profit booking आगे, और यही पर मैंने तब ही यह level लगाया हुआ था, कि यहां से profit booking आनी है, त यहां पर अपना profit book करना, तो इस तरह से अभी इसको यह resistance feel कर रही है, उस तरीक का 10 माई और 9 माई कर, 9 माई और 10 माई को जो दो दिन closing दी है, उसकी वज़ा से जो निफ्टी में profit booking आई है, उसका असर bank nifty को पड़ा, उसका असर bank nifty पर ऐसे पड़ा, कि हलां कि bank nifty अपने final destination से दूर थी, पर वहां से पहले ही गिल गी और नीचे, 10 डेमा के नीचे closing दे दे दे, और bank nifty आज खासी week रही, अलांकि जब सुबह सुबह जब यह start हुई, तो यह nifty से ज्यादा आगे थी, और nifty से ज्यादा strong दिख रही थी, पर जो nifty के अंदर जो profit booking आई, उसकी वज़ था, इसलिए मैंने कहा था, कि यह इसमें buy on dip है, अब buy on dip नहीं करना, इसमें bank nifty में अब थोड़ा सा यह देखिए, करना क्या है, अगर देखिए 34100 टूटे, तो आपने put buy करनी है, 34400 की 34400 की आपने put buy करनी है, अगर 34100 के नीचे जाए, तो अगला target रहेगा 33994, 33994, 33994, 633640, और जैसी यह आए, 33500 से 3700, 23500, तो 23700, यहाँ पर आपने call buy करनी है, 23500 की CE लेनी है, 33500 की CE, stop loss आपने रखना है, 33400 का, 100 point का, और ऊपर यह target फिर वापको साथ को reverse, 33806, 33994, 34194, 34317 मिल सकते, तो इस तरह से, कल market इसी के बीच में घूम सकते, आखिर क्यों, ऐसा क्यों हो गया, यह देखिए, इसमें देखिए, इस टाइम, 9%, जी हैं, अमेरिका से भी ज़्यादा, अमेरिका का आया था 1.3, और यह तो आया 9%, उसके बावजूद, कि इन्होंने काफी ज़्यादा इंटरस्टेट बढ़ाया था, इसने पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इंटरस्टेट बढ़ाने जहीं था, इसने तो कई चाफ चासरी से 75, 1% भी बढ़ाया इसने, उसके बावजूद इतनी ज़्यादा महिंगाई, असल में इसकी महिंगाई इसलिए ज़्यादा हो रही है, क्योंकि वहाँ पर पट्रोल और गैस मिल नहीं रहा है, पट्रोल, डीजल, गैस बिल्कुल नहीं मिल रहा है, इरोक के अंदर जो पाइप के रास्ते से रश्या का तेल और गैस अता था, इन्हों रहे खुद ही बैन लगा दिया, कि हम नहीं लेंगे, तो उसकी विजए से अमेरिका के पीछे लगके, इन्हों ये खुद ही अपने आपको बर्बाद कर रहे हैं, तो इनकी इंफ्रेशन इतनी ज कर लेंगे, तो इस लिए, क्यों दूसरी चीज़ ये है, कि क्रूट फिर से हाई होने लगा है, 114 पर, और ये पिछला जो लेवल था, उसको क्रोस कर रहे है, 113 पॉइंट ये लेवल था, 113.34, अब आगया 113.54, मतलब इसके उपर ब्रेकाउट आने वाला है, अगर ये ब तो वहाँ पर दिमांड फिर से बढ़ने वाली है, तो ये लग रहा है कि 120 पर चले जाएगा, यही कारण है कि बैंक निफ्टी पर पूरा पूरा प्रेश है, और ये बैंक निफ्टी निफ्टी को अभी नीचे खींच कर लेकर जा सकता, तो अभी फिल हाल आपने जो बताय है, हाँ, दूसरी चीज, अगर माल लीजिए, गैप ओप ओपनी हो, तो आपने कोल तभी बाय करनी है, यहां रखना कि यहां पर इस एलियन में काफी स्टॉंग रिसिस्टंस है, तो यहां पर आपने कोई बाहिंग नहीं करनी, आपने कोल तभी बाय करनी है, अगर 34850, 34850 के उपर सस्टें हो, 50 मिनिट के इंडन, फ्लोस हो, तब आपने 347 00 की कोल, 347 00 के स्टॉंग फ्लोस के साथ आपने बाय करनी है, कोल, और जो उपर आपका पहला टार्गट रहेगा, वो रहेगा, 35026, 34944, यह क्या है, 34944 है, 220 एम, टोपी डे, एक्स्पोनेशन, मुवी अग यह है, आपका पहला टार्गट, उसके बाद 35020, और 3539, 35390, और जिसे साब से पुरे वर्ल्ड का इस टाइम खाल चल रहे है, कि कोई ना कोई डाटा आता ही जा रहे है, और उसकी वाज़ा से फिर से प्रेशर क्रेट हो जाता है, तो ऐसे लगता है, कि अब बैंक निफ्ट के डाटा, अभी और भी कई देशों के इंफलेशन डाटा है नहीं, तो उसका प्रेशर भी फिर से इंक्रीज हो सकता है, तो यह है बैंक निफ्टी का सारा ब्योरा, एक चीज मैंने और बता हुए, कि अगर माल लीजिए, डबल त्री, पो डबल जीरो तोड दिया, बैंक 7.00 की कॉल लेनी है, और स्टॉप लोज आपने जो लगाना है, वो डबल त्री, 6.00 का लगाना है, और जो टार्गेट है, 32960 और 325, देखें, ये सारे टार्गेट स्टॉप लोज रिटर्न फोर्म में, हमारा जो यूट्यूब पे शॉट आता है, उसे देखिया कीजिए, तो वहाँ पर रिटर्न फोर्म में, सारे लेवल, सारे स्टॉप लोज और सारे टार्गेट लिखे होते हैं, तो आप चाहें, वहाँ पर भी जासे हैं, पर यहाँ पर हम समझाते हैं सारा कुछ, कि क्या, क्यों और कैसे, और वहाँ पर ये जो लेवल में बता रहा हूँ, व ऊपर के जो टार्गेट उते हैं माइन रेसिस्टेंस और जो रेट किया होता है वो है स्ट्रॉंग रेसिस्टेंस यह याद जो ने दर्शक आये हैं उनके लिए मैं नहीं चीज़ समझाए पराने जो दर्शक है उन्हें प्राता है कि किसे साब से ये रेड ग्रीन और ब्लैक लाइज रगी हैं अब हम आते हैं स्टॉक्स का देखिए स्टॉक्स पहला स्टॉक था नेशनल अन्मोनिया नाइटी सिक्स पर बाय किया इग्जैकट इन्ञ सैवनग व्फित था दूसरा था कॉरो बंडल इंट्रनेशन ये हमने नाइन उन्हें पॉर्टी एट पर पाय किया और नाइन फॉर्टी तो हमारा स्टॉक्स रॉस है और अपोलव टायर यह टू वन थी पर हमने पाया तू इसका टार रहे ही तो गया और फाइब पॉइंट का इसमें प्रॉफिट होगे तो इस तरह से फुल मिलाकर हमें नो प्रॉफिट नो लोस पर यह मामला खत्म होगी तो कल के लिए जो हम एक जो स्टोग लगाएं उन्हें कराएं उसमें सिर्फ मैं एक इस टोग लेकर आएं क् तो कि कल थास्डे भी है उपर से मार्किट का मूर भी ख्राब हो रहे है डाव फ्यूचर माइनस है तो इस तरह से एक ही स्टोग वेस्ट रहेगा इसमें यह पैट्रोन पैट्रोनेट ने बहुत ही अच्छा ब्रेक और दिया है चार्ट पर यह देखिए कितनी अच्छी उपर इसने क्लोजिंदी तो इसलिए तक कोई भी डिपो तो आपने बाय करना है टू वन एट टू हंड़े डैमा के नीचे स्टॉप लो सकना है टार्गर 227 237 243 250 254 तक के आपको मिल सकते हैं अब हम आते हैं निप्टी को तो निप्टी में इंडिया विक्स है डबल 2.30 का आई ही गिना जाएगा लगातार बढ़ रहा है देखते देखते और उपर होगे और जो इस टाइम हाल है तो आप देखेंगे कि जो सिंगापूर निप्टी है वो वन 16195 पर और उसके साथ डाव फ्यूचर इस टाइम 190 नीचे है और इसके साथ हैंक सेंग भी 101 नीचे है औ और निकाई निकाई 203 पॉइंट उपर है यह शायद क्लोज है तो इसलिए यह उपर है क्योंकि यह इस टाइम इसका पीरिट क्लोजिंग से पाचब रहा है तो इस टाइम कहने का मतलब है कि वर्ल्ड मार्ट काफी ज्यादा नेक्टिव है और अब हम आते हैं यूएस डॉ सब्सक्राइं और सुळां दोसों पर भी स्टॉंग स्टॉंग सपोर्ट क्योंकि 50 L. Ilf 500 यहां फो तुदिए देखें तो यहाँ पर 40 रेक्पर की और अगर देखें तो जो स्ट्रॉंग रिजस्ट्न से काफी स्ट्रों फाउiane हो चुका अचे 16,000न फाइंड और नीचे 16,300 काफी स्ट्रॉंग रिजिस्टेंस अब क्रेट हो चुका है मैं 16-300 पर ही कॉल रेटर काफी अग्रैसिव हो चुका है और नीचे की और और 16-600 यह स्ट्रॉंग स्ट्रोड दिखा रहें और अब हम ताते हैं कि आखिर निप्टील में हमने करना देखिए जैसे कि आपको पहले ही वहने क्लियर किया हुआ कि यह 16-400 का यह जो जोन है वह काफी रिजिस्टेंस है क्योंकि यह देखिए 9 मार्च को भी यह 16-400 पर ही प् तो पिछे भी काफी आपको 16-410 पर डिस्टेंस दिखाई दे दे तो जब तक यह 16-410 के उपर ना आजे तब तक आपने कॉल भाई नहीं करना 16-350 के साथ 16-410 के उपर आने पर ही आपने कॉल भाई करना है और टार्गट 16467 और यह देखिए यह जो 20 डैम है वो नीचे गि पर अब यह आगया 16-630 पर यह कोई अच्छी निशानी नहीं है इतनी तेजी से 20 डैमा का नीचे आना मतलब मार्किट कमजोर है मार्किट वीक है जब फॉलिंग होते हैं सारे डैमेज देखिए गिर रहे हैं नीचे कि यह तो यह अच्छे ही हो यह जब ऊपर की और हुमें हो तब ही यह स्टों होते हैं अगर यह नीचे के और गिर रहे हैं तो यह एक अच्छी तो अभी हला कि निफ्टी 10 डैमा के उपर है तो निफ्टी में आपको पूट किस ला नहीं देंगा कि यहां पर उट लें क्योंकि हो सकता है कि 166-170 के आसपास अब यह इसका जो 10 डै पूट राइटर का यह चोन है क्रोड़ों पूट राइटर है यहां पर तो इसलिए कल के लिए आपने क्या करना है अगर 16082 से 16100 तक कोई बिट पाए मैं यह नहीं कहूंगा कि यहां 10 डैमा से उठा लो बाय कर लो नहीं नीचे आने दो 1609-16100 के आसपास यह आप कीजिए 16 1000 की कॉल स्टॉप लोस आपने 16000 का लगाने क्योंकि 16000 पर सबसे ज़्यादा पूट राइटर है कल तस्टे में काफी ज़्यादा वोल्टेल्टी होगी और पूट राइटर पूट राइटर अपना अपना कमाल दिखाएंगे और कल जो टार्गेट रहेंगे आपके 16166 उस और अगर 16306 उपर जाएंगे एक चीज़ का ध्यान रखना क्योंकि 16300 पर कॉल राइटर जादा है यह ट्रेट होनी से रिस्की रहें यह ट्रेट सिर्फ वही ले जो रिस्क ले सकते हैं जिनके पास पैसा जादा है वरना बिलकुल भी यहां पर ट्रेट मतले क्योंकि यहां अच्छी बात है और 16400 के 16410 के उपर आये निप्टी तभी कॉल लेनी है वैसे कॉल नहीं यहां पर वहीं लोग लेंगे जहां अगर जो रिस्क ले सकते हैं दूसरे लोग नहीं जो लेंगे यहां पर रिस्क वह स्टॉप लॉस भी बिल्कुर नजदीक का रखें वह नजदी करेकली जो इसका स्टॉप लॉस बनता है वो सोला दो सो बनता है लगवक्स 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस भी यहां रखना पड़ेगा उपर से पूरी तरह से यहां पर रिस्क रिवार्ड रिश्यो काफी ज्यादा हाई है तो इसलिए इससे बचिए रिस्क ज्यादा है र चिली केंडल की जहां से बाइंग आई थी और अगर यह तूट गई तो फिर से मार्केट में हैवी सेलिंग आएगी 16,000 की पूट 16,000 के स्टॉप लॉस के साथ और टार्गेट 15720 उसके बाद अगर 15700 तो तूट गया तो और ज्यादा सेलिंग 1558 1395390 पर इसके चांसे ज्य जीक्तरी में मार्किट पहले ही यहां से आजाएगी तो अब सोल नहीं होगी थोडा सा यहां पर अब यहां पर सस्टेइन ओगी थोड़े सी यहां पर मच्योर होगी मार्केट यहे अपना भीस त्यार कर दो यह मार्केट इस टाइंग ऐसे गुंते गुंते फिर यह 16-410 के उपर breakout देगी और असली जो इसका जोन बनता है मैं आपको बता हूं तो इसी के आसपास 16-550, 16-800 और 17-300 के बीच जहां पर यह डेमे हैं इन डेमो के आसपास होना चाहिए मार्केट को यह पूरे सारे डेमा क्रोस करके बीचे आ गी है त अगर यह डेमो के बीच में घूम रही हो तो फिर ओवरसोल नहीं कहला तो जब यह डेमो के बीच में आ जाएगी तब यह कहा जाएगा कि अब यह सही लाइन पे आ गए तो यह था पूरा ब्योरा निफ्टी, बैंक्रिफ्टी और तीनों स्टॉक्स का आज हमने एक स्टॉ आएगा